ही गाईज, वेलकम टो रिस्टोस पॉइंट, मैंसर्फ रिशिका और आज हम लोग यहाँ पे डिस्कुस करने वाले हैं UPSC के ओफिशल नोटिफिकेशन जो कि अब आज चुकी है प्रेलेंस 2020 को लेकर काफी दिनों से यह आप लोग की quiz थी, questions थी, queries थी कि मैं एक्जाम कब होगी और हम लोग भी सुन रहे हैं कि Corona virus के कारण जो है exam delay हो रही है, deferred हो रही है, लेकिन यहाँ पे बात क्या की गई है, deferred की बात की गई है पताया जा रहा थे कि third of me को यहाँ पे official notification आने वाली है UPSC के तरफ से, तो वो आज आ चुकी है, लेकिन यहाँ पे अब बात यह है कि कब होगी exam और आप लोग की यह query थी, क्या मैं अगस्त में होगी यह paper यह फिर कब होगी यह paper, तो सारी चीज़े हम लोग देख लेते हैं आज की date में जो 4th of May 2020 थी, हाला कि कल से आप लोग जो है काफी जादा worry थे, क्योंकि third of May को कहा गया था कि UPSC बताने वाली कि next exam कब होगी, इसका जो date पॉस्पॉर्ण किया गया है, वो date कब होगी, लेकिन इसमें भी जो आपका result निकल कर आया है, यह पूरी आप पढ़ोग है, next date कब release किया जाएगा, तो next date 20 of May 2020 के बाद ही यहाँ पर release की जाएगी, और यहाँ पर जो भी prelims की आपकी exam होने वाली थे, और जो interview postponed हो गये थे, उसको भी अभी जो है, बताया नहीं जा रहा कि किस date में होगा, यह 20 May, जब हमारी 17th of May को यहाँ पर, 17th of May को जब यहाँ पर हमारी 3rd lockdown खतम होगी, तभी उसके बाद यहाँ पर notification निकल कर आएगा UPSC के दोरा कि exam कब होगी, तो अभी यह भी नहीं पता चल रहा है कि date कब होगी, लेकिन मैं यहीं कहूँगी कि आप लोग अपने preparation पर जुड़े रहे हैं, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, कि यहाँ पर बहुत ही जल्द exam ले लेगी, क्योंकि इनको interview भी conduct करानी है, जो कि previous year की थी, और साथी साथ अभी की prelims भी लेनी है, तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हाँ, जो आपनों का अनुमान लगाया जा रहे है कि August में exam हो सकती है, क्योंकि 2-3 साल पहले से क्या था, कि August में exam होती थी, prelim में लिया जाता था, लेकिन 2-3 साल से ये जो है आपका shift कर दिया गया था, जून में, तो में भी ये हो सकता है कि फिर से UPSC जो है अपने पुराने pattern पे lot आए, जो August में वो लोग prelims लेती थी, तो prelims हो भी सकती है, क्योंकि अभी जैसा situation देखने को मिल रहा है, कि कहीं भी cases हम नहीं रही है, cases रुकने का नाम नहीं ले रही है, हाला कि कुछ states में ऐसे जो कि cases बहुत जादा speed तरीके से बढ़ रही है, तो इसलिए इन सारे चीजों को देखते हुए, क्योंकि ये all over India की exam है, तो सारे जब तक पूरे all over country में हमारी जो है सही से अगर स्थिती नहीं होत तब तक तो exam नहीं होगी, और जिस तरीके से ये corona की अभी situation है, तो ऐसा माना जा सकता है कि exam जो है एक दो महिने के बाद ही होगी, यानि कहने का मतलब है कि जुलाई अगस्त तक ही exam हो सकती है, इतना जल्दी सारी चीज़े आपकी जो है न, arrange भी नहीं होती, arrange करने में भी, क लेकिन on and average देखा गया है कि 10 लाग तक बच्चे जो है na exam में appear होते ही है, तो इतने mask नमर पे आपका sitting arrangement, सारी जितने भी centers वगरा है, वो सब arrange करने में time लगता है, और सब कुछ यहां पे देखते वे ही, यहां पे काम किया जाएगा, social distancing का ख्याल रखा जाएगा, लेकिन इत अब तक UPSC की official website की ही इंतजार कर रही थी, कि official notification ही इनकी matter रखती है, सारे ministers जो भी कहे या फिर कुछ भी हो, ठीक है, यह माना जाता है कि यह extend होगा और वैसे भी सारे exam extend हो चुके है, तो यह क्यों नहीं extend होगी, तो यह तो extend होना ही था, लेकिन यह official notification की मैं wait कर रही थी, उ इसे कि आप लोग इसको पढ़ सको, ओके, तो यहाँ पर साथी साथ कहा गया है कि जो Indian Forest Service की examination है, उसको भी deferred किया गया है, उसके बारे में भी नहीं बताया गया है, कि यह exam कब होने वाली है, ठीक है, तो यह on and average आप लोग देख सकते हो, कि इतने सारे आपकी जो इस commission के तह service और Indian Statistic Service examination, यह सारी notification यूपसी की तरफ से आने वाले है, लेकिन यह सारी कुछ delay हो रही है, just because यह coronavirus के कारण, ओके, तो I hope कि आप लोग की जितनी भी queries है, वो यहाँ पर clear हो गई हो, और आप लोग को जिस तरीके का भी help चाहिए, मुझसे आप लोग कह सकते हो, बाकि अगर आप लोग मेरे चानल पर new visit कर रहे हो, तो मैं एक बार request करूँगी कि आप मेरे चानल को subscribe करो, playlist में आकर आप लोग देख सकते हो, आप लोग को current of years की पूरे bunches यहाँ पर मिल सकती है, PT 365 जो वीजनाइस की magazine, जो most reputated magazine है, और बहुत सारे toppers भी जो है वो recommend करते हैं इस magazine को प कि मैं बहुत ही search करके आप लोग को यहाँ पर lessons provide कर रही हूँ, तो already दो lessons आ चुके है, आप लोग उसकी भी playlist में आकर देख सकते हो, साथी आप लोग को GS की भी देखने को मिलेगी, आपको history देखने को मिलेगी, साथी यहाँ पर आपकी quality चल रही है, और आपकी environment भी है संकर साथ बेटर रहेगा, time को west मत कीजे, time को अज़े तरीके से utilize कीजे, और मेरे तरफ से आपको जिस तरीकी की health चाहिए, जो भी topic में आप लोग को परिशानी हो रही है, आप लोग बस comment box में लिख सकते हो, या फिर आप लोग मुझे mail कर सकते हो, मेरी mail ID है, rishikach77 at the rate gmail.com, आप लोग को provide कर दूँगी, और 11th class की जो Tamil Nadu की history की book थी, यानि कि उसकी जो lessons थी, वो by mistake delete हो गई है, मैं उसको भी बहुत ही जल्दी आप लोग को provide कर दूँगी, तो आप लोग परिशान मत हुए, exam से पहले आप लोग को सारी चीज़े यहाँ पर provide कर दी जाएगी, ओके, तो आज के लिए बस इतने ही, मिलते हैं, अभी हम लोग next PT 365 की आपके lesson आने वाली है, तो इसके लिए आप लोग stay tuned रहे है, thank you.